हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज की वीडियो में हम बात करेंगे how to watch Ant-Man movies in order. तो ऑलरेडी आप में से बहुत सारे लोगों को पता ही चल गया होगा कि Ant-Man and the Wasp Quantumania का ट्रेलर आ चुका है और वो देखने के बाद आप बहुत ज्यादा एक्साइटेड हुए होंगे। लेकिन क्या गाइज आपको direct Ant-Man and the Wasp Quantumania देखनी चाहिए या उसके पहले कुछ मूवीज देखना जरूरी है? तो गाइज इसके पहले कुछ मूवीज देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना उस फिल्म में क्या चलेगा और क्या नहीं चलेगा वो आपको बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। अभी देखिए, Antman जो है वो मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स यानी एमसीयू का हिस्सा है। तो Antman की सबसे पहली मूवी आई थी Antman, जो आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी Antman फिल्म में Antman का जो मेन कैरेक्टर निभाने वाला जो कैरेक्टर है वो एक नॉर्मल इंजीनियर रहता है, लेकिन वो अपनी इंजीनियरिंग की डिग्री से कुछ खास कमाई नहीं कर पाता है, तो अपने तीन चार दोस्तों के साथ मिलके कुछ डकैतियाँ डालता है और उस वजह से वो पकड़ा जाता है। और उसके बाद फिर उसको कैसे Antman का सूट मिलता है और वो कैसे Antman बनता है, इसकी ये प्रॉपर जर्नी अगर आपको जानना है तो इसके लिए आपको Antman 1 देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके बाद Antman सेकेंड फिल्म में दिखते हैं कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर। अगर आप Antman फर्स्ट का जो एक पोस्ट क्रेडिट सीन है वो देखोगे तो वहीं पे कैप्टन अमेरिका और फैल्कन की एंट्री दिखाई गई थी। तो वो एंट्री का कनेक्शन क्या था वो आपको कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर में देखने को मिलेगा कि क्यों Ant-Man Captain America Civil War में आता है और उधर क्या-क्या घटनाएं घटती है जो बहुत ही फनी रहती है और देखने में बहुत ज़्यादा मजा आता है। तो ये फिल्म भी गाइज आप बिल्कुल भी मिस मत करना। इसके बाद थर्ड नंबर पे आपको फिल्म देखनी है एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर। अभी इस फिल्म की बात करें तो इस फिल्म में Antman कहीं पे भी आपको दिखाई नहीं देगा। तो आपके दिमाग में सवाल आया होगा कि भैया मैं आपको ये फिल्म देखने के लिए सजेस्ट क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि इसका सिंपल सा रीजन है, इसका जो सीक्वल आया था Antman इन्फिनिटी वॉर का, उसमें हमको Antman देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप वो डायरेक्ट अगले पार्ट पे जाओगे तो एग्जैक्टली इन्फिनिटी वॉर में क्या हुआ था, सारे कैरेक्टर्स कहाँ चले गए, वो अगर आप नहीं जानोगे तो आपको आगे की फिल्म समझ में बिल्कुल नहीं आएगी। तो इसलिए आपको ये फिल्म थर्ड नंबर पे देखनी है। इसके बाद फोर्थ नंबर पर फिल्म आती है Ant-Man एंड द वॉस्प। तो फर्स्ट पार्ट में सिर्फ Antman थी और सेकंड पार्ट में जो फिल्म की मेन हीरोइन थी उसको द वॉस्प का सूट मिलता है और उसके बाद ये दोनों मिलके क्या करतब करते हैं वो अगर आपको देखना है तो ये फिल्म आपको ज़रूर से देखनी पड़ेगी। और Ant-Man एंड द वॉस्प का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल आने वाली फिल्म में था, जिसके लिए आप ये फिल्म को मिस बिल्कुल नहीं कर सकते। क्वांटम फिजिक्स क्या है और वो कैसे वर्क करता है उसकी इन डिटेल जानकारी आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगी। तो आप एक तरह से समझ सकते हो कि Quantumania का बेस इस फिल्म में बनाया गया था। और पांचवी मूवी जानने से पहले अगर यहाँ तक आपने वीडियो देखा है तो वीडियो को एक लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करके ऑल पे क्लिक करना। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे फिल्म आपको देखनी है एवेंजर्स एंड गेम। तो जहां पे मैंने इन्फिनिटी वॉर आपको इसलिए देखने बोली थी क्योंकि एवेंजर्स एंड गेम जो है उसमें Antman की एंट्री होती है। अब वो इन्फिनिटी वॉर में क्यों नहीं होती है, क्यों एंड गेम में होती है, वो आपको Ant-Man एंड द वॉस्प में उसका जवाब मिलेगा। ये सारी जो मूवी जिस सीक्वेंस में मैंने बताई है वो सीक्वेंस में आप देखिए, ताकि आपको जब Ant-Man and the Wasp Quantumania theatre में रिलीज होगी तो पूरी समझने में हेल्प हो जाएगी। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।